किसे हैं आप लोग में हूँ अर्णफ कुमार आप देख रहे हैं कि स्ट्यार्यूटिक चैनल राज हैं खेलने जा रहे हैं रिजल क्रिकेट 20 कि वापस से मैं चल रहा है अब देख सकते हैं डीप एक्स्ट्रा कवर बिफील्ड हैं मौजूद ओ मैगार आया आते ही पहले लिया आती ही कर पाये थे यहां हो और यह आउट बहुती निराश लग रहे हैं कि आप देख सकते कैसे विकट लेया आप देख सकते कैसे विकट लेया जिस तरह मचली फस्ती है जाल में उसी तरह बल्ले बास फस गए इनके जाल में तो है आगे है शेन वाट्सन यो तो अच्छा बाइन का सिकलेट है जायज है कि उनका फेवरिट एंड होगा हुआ हुआ है अाज का वेधर फॉर्कास तो कह रहा था कि तूफ होगी और यह देखिए वार्शा पानी तो यह थोड़ा से पही नहीं भी तो आपने में तो वो एक सेकिंड नहीं लगाते ही है बहुत ही बढ़िया सिक्स फील्डिंग में बड़ी बर्दन चलिए देखते हैं कि अगली के इन स्टीडियम के कौन से हिस्से में जा गिरेगी इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूच भूज और नियन तरण के साथ गेन बाजी करनी होगी यहां बहुत ही अच्छी थाल पेल दोनों बल्ले बाज़नी पीच में बढ़िया रड़िक विट्विट्स ग्राउंड पे पानी तो अब दिखनी शुरू हो गई है लगता है अमपायर जल्दी के पंतना देगे दो रण का कॉल बजगे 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 बहुत ही बेरहमी से दुलाई किया है फास बोलर्स की इनोंने पूरी तरह मिस्किया वहाँ बिल्कुल की जरूरत नहीं किया यह शौट खेले की लगता है अपनी एका करता थो बैठे बहुत ही खराब गेज और यह वाइट बॉल लोंग लेक पर फील्डर तेनाथ करते हुए मानों बल्लेबास से कह रहे हैं अब ठोड़े शौट प्रिच बॉल पर भी तो छक्के मारके दिखाओ इसी के साथ यह मैच अभी फिलहाल दो रोख दिया गया है और प्लेयर्स अब वापस अपने पेविलियर लोटेगे और अमपायर बेल गिराते हुए इसी के साथ बारिश थांगई और प्लेयर्स इक बन फिल्प क्राउड में वापस आते हुए परिवर्तन देजगे इनवास को लाया जा रहा है तुवाए पोलाड आगिया डीप इक्स्ट्रा कवर भी फिल्डर मौजूद बहुत ही बड़ा सिक्स मानों कह रहे थे कि जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं फिल्डिंग में परिवर्तन ऐसे फिल्डिंग में खेल रहे हैं जैसे अंग्रीजी में कहते हैं फिल्डर के पास और वो सिर्फ बॉल को जाते हुए देख सकते थे ये एक ऐसे बल्लेबाज है जो ग्राउंड के किसी भी कोले में मार सकते हैं चलिए देखते हैं अगली गेन कहां मारेंगे ओ ऐसा लगता है गेन को देखा ही नहीं वहाँ पे निराश लग रहे हैं वहाँ मेरी माने ये तो अब मैं आपको कुछ किसमत संझें जो अब भी फ्रीस पे ही कड़े हैं ये रजाकत से खेन दिया है सिंगल के कुछ रनाउट का चांस बहती करीब ही मामला ओ ना यार रनाउट हो गए सिट निराश हो कर पेविलिन ते तरफ फ्लाट टेव मैं समझता हूँ के इनोंने बहुती अनावश्यक रिस्क लिया था या और ये आउट तो वाइड ड्रेट ड्वेन ब्रावा आ रहा है गैच आउट हो जाओ बोल्ड हो जाओ लेकिन रनाउट कभी मत हो ना अक्सर देखा गया है कि रनाउट मैच की परिस्थी पदल देती है जो मदद इस गेनबास को इस शोर से मिली है जायज है कि ये उनका फिवरिट एंड होगा गैनबास के हाथ से ही बॉल का लाइन और लेंग समझ चुके थे वो बहुत प्यारा चक्का बोलिंग में परिवर्दन स्पिनर से विकेट लेने की कोशिश हो की यहाँ पल्लेबास अपनी पहली गेन की तैयारी करते हुए पहला रण तेजी से दोड़ते हुए दूसरे रण की दोशिश वाने चाहिए यहाँ बहुती बड़िया पिकप इंद्रू पल्लेबास को एक एक्कान रने से रोक दिया गेन बास के पुरे अकड को चकना चूर करती हुई छे रन तर्शक इनके दिवाने है और क्यों नहों इतना खुल के खेलते हैं मनों हर बॉल पे चका मार देंगे इटा के खेलतिया है शानदार बल्लेबाजी और यह छे रन इनके तो यह सिर्फ चौके और चक्के ही जा रहे हैं चलिए देखते हैं अगली गेन कहां मारेंगे ओ ओ ओ ओ उठा के खेल दिया है खुबसूरत शौट और यह सीधा बाउडरी के पार बहुत ही बढ़िया टाइमिंग और शौट सेलेक्शन का प्रदर्शन कर रहे हैं यहां लेकिन थोड़ा समल के ले में हैं पूरा होता है इस आग्रामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूर्जभूच और नियंतरन के साथ यहनवाजी करनी होगी यहां है लाडराम टेजी से लेते हुए बहुत ही बड़ी अताल में दोनों बल्लेबाजों की पीच में अच्छी रणी मिट्वीन दुट्विकेश तो भाई धूनी हो गया चैप्तन बल्लेबाज अपनी पहली गेन की तैयारी करते हुए यह बॉल तो लगी हो क्यों एक बार मारा है क्या हो दो बारा मार पाएंगे पिचले कुछ मैचों से बहुत बार बॉइंट की दिशा में खेल के आउंट हुए हैं इसलिए अब बॉइंट पे फिल्डर मौजू क्याप में खेल दिया है दो रन की कोशिश होगी यहां बहुती बड़ी अधाल मेल दोनों बल्ले बाजों की पीच में अच्छी रनिंग बिट्वीन दुट्विकेट्स उठा के खेल दिया है गैप में गई और यह बेतरीन चौका फील्डिंग में परिवर्दन इनिंग की आखरी बॉल यह रही आपके सामने बहुती बड़ी अधाल मेल दोनों बल्ले बाजों की पीच में अच्छी रनिंग बिट्वीन दुट्वीन दुट्विकेट्स तो बाई ओवर समॉत इनिंग समॉत वह बाई पहले बहे जाएगा इमराम तहीर को एक बार फिर्स और ये आ रहे हैं, फिकेट समाल के खिलना होगा, यहाँ मैच स्पिन गेन बास को लाया जा रहा है यहाँ इनिंग की पहली गेन का सामना करते रुए पॉल सीदा फिर्लर के हाथ में तोई रण नहीं इस आकरामक फिल के साथ तो बहुती सूच बूच और नियत रंग के साथ के इन बासी करनी होगी यहाँ सीदा फिल्डर के हाथ में कोई राण दी ओ, बहुती बहुती बहतरीन कप्तानी यहाँ इसे कहते हैं होगवक करके आना बले बास को दिखते हुए कबस पे फिल्डर लगा दिया है जो मदद इस गेन बास को इस शोर से मिली है जायज है कि यह उनका फिवरिट एंड होगा बहुती बढ़िया शॉट, बहुती बढ़ा जिख्स जाने जाते हैं यह बले बास ऐसे शॉटों के लिए और जब फॉर्म में हो तो इन्हें रुकना ना मुम्किन होता है बहुती बढ़िया जाते है अगर तो बहुती आज के लिए इतना ही उम्मीद करता हूं आपको वीडियो अच्छा लगे अगर अच्छा लगा वीडियो तो हमारे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें शेयर करें मैं मिलता हूं आपसे अगले एपिसोड में और इन्हें हराक मैं मैं दिखाऊंगा सब्सक्राइब करें तो तक के लिए इतना ही गुड़ बाई